नमस्ते, हमेशा खुश रहो बिटिया। Ayurveda science Ashtanga Hridaya session 2, Jayoti Vidyapeeth women's university Jaipur. I doctor Sushil Kumar Sharma, associate professor, BMS प्रथम वर्ष, अष्टांग हृदय। टॉपिक नेम द्रव्यादि विज्ञानियम, अध्याय नवम अध्याय का पहला चैप्टर, द्रव्यों की प्रधानता। इसमें द्रव्यों के बारे में बताया, द्रव्यों की प्रधानता क्या होती है। द्रव्यमेव रसादीनाम श्रेष्ठम ते ही तदाश्रया। मतलब इन्होंने बताया कि रस, गुण, वीर्य, विपाक आदि में द्रव्य ही सबसे श्रेष्ठ होता है। क्यों श्रेष्ठ होता है कि ये जो रस, गुण, वीर्य, विपाक है ना, वो किसमें रहते हैं? द्रव्य में रहते हैं। क्योंकि ये रस आदि सभी द्रव्य के अधीन रहते हैं, इसलिए द्रव्य की प्रधानता बताई गई है। द्रव्य ही प्रधान है, क्योंकि रस, गुण, वीर्य, विपाक किसमें रहेंगे? कोई द्रव्य होगा उसमें रहेंगे, इसलिए द्रव्य की प्रधानता बताई गई है। आगे बताया पंचभूतात्मकम तत्तु क्षमाधिष्ठाय जायते। सभी द्रव्य जो होते हैं पंच महाभूत होते हैं, पंच महाभूत युक्त होते हैं। पांच महाभूत जानते हो? पांच महाभूत में पृथ्वी, जल, तेज, अग्नि और वायु और आकाश, इन सबसे सभी द्रव्य बनते हैं, इन सबसे बने हुए हैं। लेकिन पृथ्वी का आश्रय लेकर उत्पन्न होता है, इसलिए इनको पृथ्वी सभी द्रव्य क्या है, ये पांच धातु होते हैं, लेकिन पृथ्वी का आश्रय लेकर उत्पन्न होते हैं, इसलिए ये इन्होंने बताया। आगे है अम्बु योन्यग्नि पवन भसाम समवायत है तन्नी वृत्ति विशेषस्य व्यपदेशुस्त भूयसो। इन्होंने आगे बताया कि जल इसकी उत्पत्ति का कारण होता है, मतलब जल सभी द्रव्यों की उत्पत्ति का कारण है, जल है। अग्नि, वायु और आकाश इनमें समवाय से, इनमें संपूर्णता से रहते हैं, समवाय से इसमें रहते हैं, समवाय संबंध रहते हैं, जो संबंध खत्म नहीं हो समवाय संबंध कहते हैं। समवाय से इनमें संपूर्णता एवं भिन्नता आती है, क्योंकि पांच भौतिक होते हुए भी, मतलब तन निवृत्ति विशेष से व्यपदेशु भूषता, मतलब ये पांच भौतिक द्रव्य होते हुए भी इसमें जिस जिस भूत की अधिकता होती है उसी भूत के आधार पर द्रव्यों की वर्गीकरण किया गया है। जैसे पृथ्वी महाभूत की अधिकता होगी तो पार्थिव द्रव्य कहेंगे, जलीय महाभूत की द्रव्य होगी तो जलीय द्रव्य कहेंगे, वायु आकाशीय द्रव्य की महाभूत होगी तो उसको आकाशीय द्रव्य कहेंगे। इस तरह इनको जिस महाभूत की अधिकता होती है उसी के नाम से इसको जाना जाता है। द्रव्यों के अनेक अनेक रसत्व, द्रव्य में अनेक रसत्व क्या बताया है। तस्मा अनेक रसम द्रव्यम भूत संगात संभवादात नैक दोषस्तो रोगस्तत्र व्यक्तो रस स्मृत है। उन्होंने बताया कि अव्यक्तो अनुरस है किंचिदंते व्यक्तो भी चेष्टते। इन्होंने आगे बताया कि पंच महाभूतों के समूह में के समवाय से मिलने से द्रव्य बनता है, मतलब पांच महाभूतों के समवाय से कोई द्रव्य बनता है, इसलिए कोई द्रव्य एक रस वाला नहीं हो सकता।
पांच महाभूत होते हैं, इसलिए एक द्रव्य वाला हो ही नहीं सकता, क्योंकि सब द्रव्य अनेक रस वाले होते हैं। सभी द्रव्य क्या है, अनेक रस वाले होते हैं, इसलिए एक दोष वाले ज्वरादि रोग नहीं होते। इसलिए रोग भी क्या है, सब एक दोष वाले नहीं होते, उसमें भी कई प्रकार के रोग, कई प्रकार के दोष होते हैं। एक दोष विशेष होता है लेकिन एक दोष से नहीं होते, इसलिए एक दोष से कोई ज्वरादि रोग भी नहीं होते। इसमें भी अधिकता से व्यवहार होता है, अर्थात सभी दोषों का समवाय होता है। द्रव्य में जो स्वाद स्पष्ट होता है उसको रस कहते हैं। द्रव्य में जो स्वाद होता है उसको क्या कहते हैं अपन, स्पष्ट होता है उसको रस कहते हैं। और जो अस्पष्ट होता है या पीछे से कुछ स्पष्ट होता है या थोड़ा थोड़ा स्पष्ट दिखता है उसको, उन तीनों को अनुरस कहलाते हैं। मतलब कहने का मतलब यह है कि द्रव्य में जो जीव्या पर निपात होते ही प्रकट लगे उसको रस बोलते हैं, और जो बाद में प्रकट लगे थोड़ा खाने के बाद में उसको अनुरस बोलते हैं। तो रस की परिभाषा यही रसनार्थम रस है। रसनेन्द्रिय में जिस विषय का ग्रहण करते हैं उसे अपन रस कहते हैं। रसों में गुरुवादि गुण क्या आए हैं? गुरुवादयो गुणो द्रव्यम पृथ्व्यादो रसाश्रय रसेषु व्यपदेशन्ते सहचार्य परात है। आगे उन्होंने लिखा है कि गुरु आदि गुण रस के आश्रय पृथ्वी आदि पंच महाभूत जन्य द्रव्यों में ही रहते हैं। मतलब जो गुण आदि गुण जो द्रव्य है, ये गुरुवादी 20 जो गुण है, ये पृथ्वी आदि जो पंच महाभूत द्रव्य हैं इन्हीं में रहते हैं। रसों में इनका होना केवल साथ होने से औपचारिक रूप से कहा गया है, क्योंकि रस इनके साथ है इसलिए औपचारिक रूप से इनका कहा गया है। पार्थिव द्रव्य के स्वरूप और गुण। अब पार्थिव द्रव्य के स्वरूप और गुण क्या है कि तत्र द्रव्यम गुरु स्थूल स्थिर गंध गुणों उल्बणम पार्थिवम गौरव स्थैर्य संघात उपचय यावहम। जिस द्रव्य में गुरु, स्थूल, स्थिर और गंध गुण की अधिकता होती है वह द्रव्य पार्थिव द्रव्य कहलाता है। मतलब जो भारी होगा, गुरु यानी भारी होगा, स्थूल होगा, गंध गुण इसकी विशेषता है, उन्वलम गंध गुण इसमें अधिकता रूप से होगा, वो पार्थिव द्रव्य कहलाया गया। और पार्थिव द्रव्य में क्या होगा, भारीपन, गौरव, भारीपन, स्थैर्य, स्थिरता, काठिन्य, संघात, काठिन्य और पुष्टि देता है। ये क्या करेगा, पार्थिव द्रव्य शरीर इनका प्रयोग करेंगे तो शरीर में ये भारीपन लाएगा, स्थिरता लाएगा, कठिनता लाएगा और पुष्टि देता है। ऐसे जलीय द्रव्यों के लिए कहा है कि जलीय द्रव्य के स्वरूप और गुण। जलीय द्रव्य में क्या है कि द्रव्य शीत गुरु स्निग्ध है मंद सांद्र रसो उल्बणम द्रव्यम स्नेहनम विष्यंदम क्लेदम प्रहलाद बंधकृत। मतलब जलीय द्रव्य के बारे में कहा है कि द्रव्य जो है शीतल होता है, गुरु है, स्निग्ध है, मंद है, सांद्र है और रस की प्रधानता वाले द्रव्य को जलीय द्रव्य कहते हैं। जैसे पृथ्वी में गंध गुण प्रधान होता है, उसी प्रकार से जल में रस की प्रधानता होती है। और स्नेहन, इसके प्रयोग से क्या होता है, स्नेहन, विषंदन यानी स्रोतो स्रवक है, ये क्लेद को नष्ट करता है, तृप्ति और प्रसन्नता और बंधन को करने वाला होता है। शरीर में क्लेदता लाता है, तृप्ति लाता है, प्रसन्नता लाता है और बंधन को लाता है। ये सब इसके गुण हैं। इसी प्रकार से आग्नेयम द्रव्य के स्वरूप और गुण, आग्नेय द्रव्य के स्वरूप और गुण क्या है? रूक्ष, तीक्ष्ण, उष्ण, विशद, सूक्ष्म रूप गुणों उल्बणम। आग्नेयम दाह भाव दाह भा वर्ण प्रकाश पचनात्मकम, ये इनके गुण बताए इन्होंने। क्यों तो आग्नेय गुण में कौन से होते हैं? रूक्ष होता है, तीक्ष्ण है, उष्ण है, विशद है, सूक्ष्म है और रूप गुण की इसमें अधिकता होती है। जैसे पृथ्वी में गंध, जल में रस, वैसे आग्नेय में रूप गुण की अधिकता वाले द्रव्य होते हैं। इसके प्रयोग से दाह, कांति, वर्ण, प्रकाश और पाक संभव होता है। यह आग्नेय गुणों की पहचान है। वायु द्रव्य के लक्षण और गुण क्या होते हैं कि वायवम रूक्षम विशदम लघु स्पर्श गुणों उल्बणम रोक्षम लाघवम वैषध्यम विचार ग्लानि कारकम। तो वायु जो वायु जिनमें अधिक होती है उन गुणों के बारे में बताया है कि वो कैसे होते हैं। रूक्ष होंगे, विशद होगा, लघु और स्पर्श गुण की अधिकता प्रधानता वाली होती है। मतलब वायु में स्पर्श गुण की प्रधानता होती है, वो वायु कहलाते हैं। इसमें रूक्षता, लघुता, विशदता, विविध प्रकार की चेष्टाओं और ग्लानि होती है, इसमें ये होते हैं। ऐसे ही आकाशीय द्रव्यों के बारे में कहा गया है कि नाभसम सूक्ष्म विशद लघु शब्द गुणों उल्बणम सौसूर्य लाघव करम जगते वमनो बोधनम न किंचिद उद्धति द्रव्यम दशा ना अनार्थ योग्यो। मतलब उन्होंने आगे लिखा है कि जो नाभस द्रव्य होते हैं वो सूक्ष्म है, विशद है, लघु और शब्द गुण की उसमें प्रधानता होती है। मतलब आकाशीय गुण में शब्द गुण की प्रधानता वाले द्रव्य को आकाशीय द्रव्य होते हैं। इससे सुशीलता यानी खोखलापन होता है, लघुता होती है। इस प्रकार भिन्न भिन्न प्रयोजन से योजना की दृष्टि से जगत में कोई भी द्रव्य औषध नहीं है, अनौषध नहीं है, मतलब ऐसा कुछ नहीं है। न किंचित उद्यते द्रव्यम दशा ना मतलब ऐसी कोई संसार में, जगत में ऐसी कोई नहीं है जो औषधम नहीं हो। मतलब संसार में जितनी भी द्रव्य हैं वो सब औषध रूप में प्रयोग होते हैं। उसमें लिखा है इस प्रकार भिन्न भिन्न प्रयोजन से अलग अलग प्रयोजन हो सकते हैं उनके, लेकिन कोई भी योजना की दृष्टि से जगत में कोई भी ऐसा द्रव्य नहीं है जो औषध नहीं हो। अर्थात प्रयोजन और योजना के भिन्न भिन्न दृष्टि से संसार का प्रत्येक द्रव्य औषध रूप में कार्य लिया जा सकता है। आगे है द्रव्यों का अधो ऊर्ध्वगामित्व। द्रव्य किस प्रकार से अधोगामी होते हैं और किस प्रकार से ऊर्ध्वगामी होते हैं उसके बारे में बताया। तो अधोगामी द्रव्य तो विरेचन कराएगा और ऊर्ध्वगामी द्रव्य वमन कराएगा। तो कौन कौन से गुणों के कारण होता है उसके बारे में बताया।
कि द्रव्य ऊर्ध्वगमम तत्रम प्रायो अग्नि पवन उत्कटम, मतलब ऊर्ध्व ऊर्ध्व ऊपर की जो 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 अग्नि और वायु की प्रधानता वाले द्रव्य जो हैं प्राय ऊर्ध्वगामी अर्थात वमन कराने वाले होते हैं। क्या लिखा है उसमें? ऊर्ध्वगामी द्रव्य कौन से हैं? प्रायो अग्नि पवन उत्कटम, इसमें अग्नि और वायु की उत्कट गुण होते हैं, वो क्या करते हैं? ऊर्ध्वगामी होते हैं और वो प्राय वमन कराते हैं। ऐसे ही अधोगामी से भूयिष्ठम, अधोगामी कौन से होते हैं? भूमि तोय गुणाधिकम, भूमि यानी जल और पृथ्वी, जल और पृथ्वी की अधिकता वाले द्रव्य प्राय अधोगामी होते हैं और ये विरेचन के काम में लिए जाते हैं, विरेचन वाले होते हैं। इति द्रव्य रसान भेद रूप लक्षण, इस प्रकार से अपने द्रव्यों के सारे गुण और कर्म बता दिए गए हैं और आगे बाद में आगे बताए जाएंगे। अब आगे लिखा है इन्होंने वीर्य की अनेकता। वीर्य की अनेकता के बारे में इन्होंने वर्णन किया है कि वीर्य कितने प्रकार होता है। <clears throat> वीर्यम पुनर्वदन्ते गुरु स्निग्ध हिम मृदु लघु रूक्ष उष्ण तीक्ष्ण छे तदेवं मतशतम। मतलब वीर्य को इन्होंने 8 प्रकार का बताया है, 8 प्रकार के वीर्य बताया कई आचार्यों ने। तो उसमें कौन कौन से बताए? कई आचार्यों ने वीर्य को गुरु, स्निग्ध, हिम, मृदु, लघु, रूक्ष, उष्ण और तीक्ष्ण 8 प्रकार के मानते हैं। अन्य आचार्य क्या कहते हैं वीर्य के संबंध में? चरकाचार्य का क्या मत है कि चरकस्त्वाह वीर्यम तत् क्रियते येन वा क्रिया। मतलब चरक ने इसकी परिभाषा बहुत सुंदर दी है, ना वीर्यम कुरुते किंचित तत्सर्वा वीर्य कृता हिसा। ये बहुत मोस्ट श्लोक है, याद करने लायक है, इसको याद करना। ये वीर्य की परिभाषा भी है। तो आचार्य चरक ने का कहना है कि जिससे जो क्रिया की जाती है वह वीर्य है। मतलब कार्य द्रव्य जिससे शक्ति से कार्य करता है उसकी शक्ति को वीर्य कहा गया है। मतलब वीर्य की शक्ति से ही द्रव्य काम करता है। तो उन्होंने कहा है कि जिससे जो क्रिया की जाती है वह वीर्य है। वीर्य रहित कोई भी कार्य नहीं करता। मतलब किसी द्रव्य में अगर वीर्य नहीं है या हीन हो गया है या खत्म हो गया है तो वो कोई कार्य नहीं करेगा। इसलिए कहते हैं ये दवा एक्सपायर होगी। एक्सपायर का मतलब उसका वीर्य समाप्त हो गया, उसमें वीर्य नहीं है, इसलिए वो कार्य काम नहीं करेगी। इसलिए कहा है कि वीर्य के बिना कोई कार्य नहीं करता, क्योंकि सभी क्रियाएं वीर्य से ही होती है, शक्ति वीर्य में नहीं होती है, अर्थात जितनी क्रियाएं होती है सब वीर्य के कारण होती है। अन्य आचार्य क्या मत क्या है? गुरुवादि वेशु वीर्याख्या तेन वर्तितुम वर्ण्यते समग्र गुण सारेषु शक्ति उत्करी विवर्तसु व्यवहाराय मुख्यत्वा अग्र ग्रहाणी अपि। आगे इन्होंने कहा है कि येन वा क्रिया क्रियते तद वीर्यम, मतलब रस विपाक प्रभाव तथा आदि इन सभी का परिणाम स्वरूप उत्पन्न गुरु आदि 20 गुण ही क्रिया है और ये सब क्रिया सब वीर्य से होती है। मतलब वीर्य जो क्रिया वीर्य से होती है, मतलब रस गुण विपाक में सबसे ज्यादा क्रिया जो होती है वीर्य से ही होती है, ये बताया इन्होंने। किंतु गुरु स्निग्ध शीत मृदु लघु रूक्ष उष्ण और तीक्ष्ण इन्हीं 8 गुणों के वीर्य का कहना जिसलिए ठीक इसलिए ठीक है। इसका वर्णन करते हैं कि समस्त गुणों में ये 8 सार या मुख्य हैं, क्योंकि ये स्थिर हैं, विपाक आदि से भी इनमें परिवर्तन नहीं होता, इनमें शक्ति की अधिक होता है, व्यवहार में गुण मुख्यतः इन्हीं का प्रयोग होता है और बहुत से गुणों से भी सबसे पूर्व इन्हीं का शास्त्रों में उल्लेख होता है। इसलिए 8 प्रकार के वीर्य का उल्लेख मिलता है। रसादि में वीर्य बताया उन्होंने, अतस्य विपरीता संभव अपि नयोसा वीक्षन्ते रसदेशु वीर्य गुरुदया बताए। आगे उनका इसलिए वीर्य का लक्षण रस आदि से घटता हुआ भी उपरोक्त कारणों से विपरीत होने से अर्थात गौण अस्थिर अल्प शक्ति विहार में उपप्रधानता से रसादि के लिए वीर्य शब्द का प्रयोग नहीं होता, ये उन्होंने आगे बताया। अर्थात रस आदि क्रिया करने से समर्थ होने पर भी वीर्य शब्द से ही नहीं कहे जा सकते, इसलिए गुरु आदि 8 ही वीर्य की संज्ञा दी गई है, ये उन्होंने बताया। आगे है शीत उष्ण भेद से दो प्रकार का वीर्य माना कई आचार्यों ने। उष्णम शीतम द्विधैवान्यम वीर्यम वीर्य माचक्षते इति अपि च, मतलब उष्ण अन्य आचार्यों ने सुश्रुत ने शीत और उष्ण भेद से वीर्य को दो प्रकार का ही माना है। नानात्मकम द्रव्यमग्निम औषधम महाबलो व्यक्ता व्यक्तम जगदीवम नातिक्रमात् सा जातुजित, क्योंकि नाना प्रकार के स्थावर जांगम चेतन अचेतन पृथ्वी पर अनेक कारण वाले द्रव्य भी महाबली अग्नि और सोम इन दो का कभी उल्लंघन नहीं करते। जिस प्रकार से संपूर्ण संसार व्यक्त और अव्यक्त इन दो भावों से पृथक नहीं रह सकता, अर्थात कोई द्रव्य आग्नेय है या कोई सौम्य है और उनसे उत्पन्न गुण या कर्म भी आग्नेय और सौम्य होते हैं। अतः उष्ण और शीत के भीतर ही सभी वीर्यों का समावेश हो गया है। इसलिए गुण वीर्य दो प्रकार का माना गया है, शीत और उष्ण। दोनों वीर्यों के गुण में क्या करें, तत्रोष्णम भ्रम तृण ग्लानि स्वेद दाह शुचि पाकितः समम च वात कफयो करोति शिशिरम पुनः हृदयम जीवनम स्तमम प्रसादम रक्त रक्त पित्तयो। इसमें आगे लिखा है उष्ण वीर्य जो क्या करेगा, भ्रम प्यास ग्लानि पसीना दाह और शीघ्र पाक करता है तथा वात एवं कफ का शमन करता है। शीतवीर्य प्रसन्नता जीवन रुकावट रक्त और पित्त की निर्मल करता है। इस प्रकार से ये चैप्टर पूरा होता है। इस वीडियो लेक्चर में यदि किसी प्रकार की कोई समस्या हो तो वो निश्चित रूप से मालूम करें और शंका हो तो हमसे पूछ ले। This session powered by Digital Vision 2 Jayoti Vidyapeeth Women's University. I hope you have any query, please mention comment box. I will resolve it. Thank you.